Jayshankar Prasad ji की कहानी Sharanagat. प्रभातकालीन सूर्य की किरणें अभी पूर्व के आकाश में नहीं दिखाई पड़ती हैं। ताराओं का क्षीण प्रकाश अभी अंबर में विद्यमान है। यमुना के तट पर दो तीन रमणियां खड़ी हैं और दो यमुना की उन्हीं क्षीण लहरियों में जो कि चंद्र के प्रकाश से रंजित हो रही हैं, स्नान कर रही हैं। अकस्मात पवन बड़े वेग से चलने लगा। इसी समय एक सुंदरी जो कि बहुत ही सुकुमारी थी, उन्हीं तरंगों में निमग्न हो गई। दूसरी जो कि घबराकर निकलना चाहती थी, किसी काठ का सहारा पाकर तट की ओर खड़ी हुई अपनी सखियों में जा मिली, पर वहां सुकुमारी नहीं थी। सब रोती हुई यमुना के तट पर घूमकर उसे खोजने लगी। अंधकार हट गया, अब सूर्य भी दिखाई देने लगा। कुछ ही देर में उन्हीं घबराई हुई स्त्रियों को आश्वासन देती हुई एक छोटी सी नाव दिखाई दी। उन सखियों ने देखा कि वह सुकुमारी उसी नाव पर एक अंग्रेज और एक लेडी के साथ बैठी हुई है। तट पर आने पर मालूम हुआ कि सिपाही विद्रोह के गड़बड़ से भागे हुए एक संभ्रांत यूरोपियन दंपति उस नौका के आरोही हैं। उन्होंने सुकुमारी को डूबते हुए बचाया है और उसे पहुंचाने के लिए वे लोग यहाँ तक आए हैं। सुकुमारी को देखते ही सब सखियों ने दौड़कर उसे घेर लिया और उससे लिपट लिपट कर रोने लगी। अंग्रेज और लेडी दोनों ने जाना चाहा, पर वे स्त्रियां कब मानने वाली थीं। लेडी साहिबा को रुकना पड़ा। थोड़ी देर में यह खबर फैल जाने से उस गांव के जमींदार ठाकुर किशोर सिंह भी उस स्थान पर आ गए। अब उनके अनुरोध करने से विल्फ्रेड और एलिस को उनका आतिथेय स्वीकार करने के लिए विवश होना पड़ा, क्योंकि सुकुमारी किशोर सिंह की ही स्त्री थी जिसे उन लोगों ने बचाया था। चंदनपुर के जमींदार के घर में जो यमुना तट पर बना हुआ है, पाई बाग के भीतर एक रविश में चार कुर्सियां पड़ी हैं। एक पर किशोर सिंह और दो कुर्सियों पर विल्फ्रेड और एलिस बैठे हैं तथा चौथी कुर्सी के सहारे सुकुमारी खड़ी है। किशोर सिंह मुस्कुरा रहे हैं और एलिस आश्चर्य की दृष्टि से सुकुमारी को देख रही है। विल्फ्रेड उदास हैं और सुकुमारी मुख नीचा किए हुए है। सुकुमारी ने कनखियों से किशोर सिंह की ओर देखकर सिर झुका लिया।
इस पर एलिस किशोर सिंह से कहती है, बाबू साहब, आप इन्हें बैठने की इजाज़त दें। मैं क्या मना करता हूँ? एलिस सुकुमारी को देख कर कहती है, फिर वह क्यों नहीं बैठती? आप कहिए, शायद बैठ जाएं। इस पर विल्फ्रेड कह उठता है, हाँ, आप क्यों खड़ी हैं? बेचारी सुकुमारी लज्जा से गड़ी जाती थी। एलिस ने फिर कहा, अगर आप न बैठेंगी तो मुझे बहुत रंज होगा। यूं न बैठेंगी, हाथ पकड़कर बिठाइए, किशोर सिंह बोल उठे। एलिस सचमुच उठी, पर सुकुमारी एक बार किशोर सिंह की ओर वक्र दृष्टि से देखकर हंसती हुई पास की बारहदरी में भागकर चली गई। किंतु एलिस ने पीछा न छोड़ा, वह भी वहां पहुंची और उसे पकड़ा। सुकुमारी एलिस को देख गिड़गिड़ाकर बोली, क्षमा कीजिए, हम लोग पति के सामने कुर्सी पर नहीं बैठती और न कुर्सी पर बैठने का अभ्यास ही है। एलिस चुपचाप खड़ी रह गई। वह सोचने लगी कि क्या सचमुच पति के सामने कुर्सी पर न बैठना चाहिए। फिर उसने सोचा, यह बेचारी जानती ही नहीं कि कुर्सी पर बैठने में क्या सुख है। चंदनपुर के जमींदार के यहाँ आश्रय लिए हुए यूरोपियन दंपति सब प्रकार सुख से रहने पर भी सिपाहियों का अत्याचार सुनकर शंकित रहते थे। दयालु किशोर सिंह यद्यपि उन्हें बहुत आश्वासन देते तो भी कोमल प्रकृति की सुंदरी एलिस सदा भयभीत रहती थी। दोनों दंपति कमरे में बैठे हुए यमुना का सुंदर जल प्रवाह देख रहे हैं। विचित्रता यह है कि सिगार न मिल सकने के कारण विल्फ्रेड साहब सटक के सड़ाके लगा रहे हैं। अभ्यास न होने के कारण सटक से उन्हें बड़ी अड़चन पड़ती थी। इस पर सिपाहियों के अत्याचार का ध्यान उन्हें और भी उद्विग्न किए हुए था, क्योंकि एलिस का भय से पीला मुख उनसे देखा न जाता था। इतने में बाहर कोलाहल सुनाई पड़ा। एलिस के मुख से ओ my God निकल पड़ा और भय से वह मूर्छित हो गई। विल्फ्रेड और किशोर सिंह ने एलिस को पलंग पर लिटाया और आप बाहर क्या है देखने के लिए चले। विल्फ्रेड ने अपनी राइफल हाथ में ली और साथ में जाना चाहा, पर किशोर सिंह ने उन्हें समझाकर बैठाया और आप खूंटी पर लटकती तलवार लेकर बाहर निकल गए।
किशोर सिंह बाहर आ गए। देखा तो पांच कोस पर जो उनका सुंदरपुर ग्राम है, उसे सिपाहियों ने लूट लिया और प्रजा दुखी होकर अपने जमींदार से अपनी दुख गाथा सुनाने आई है। किशोर सिंह ने सबको आश्वासन दिया और उनके खाने पीने का प्रबंध करने के लिए कर्मचारियों को आज्ञा देकर आप विल्फ्रेड और एलिस को देखने के लिए भीतर चले गए। किशोर सिंह स्वाभाविक दयालु थे और उनकी प्रजा उन्हें पिता के समान मानती थी और उनका उस प्रांत में भी बड़ा सम्मान था। वह बहुत बड़े इलाकेदार होने के कारण छोटे से राजा समझे जाते थे। उनका प्रेम सब पर बराबर था, किंतु विल्फ्रेड और सरला एलिस को भी बहुत चाहने लगे, क्योंकि प्रियतमा सुकुमारी की उन लोगों ने प्राण रक्षा की थी। किशोर सिंह भीतर आए। एलिस को देखकर कहा, डरने की कोई बात नहीं है, यह मेरी प्रजा थी। समीप के सुंदरपुर गांव में वे सब रहते हैं। उन्हें सिपाहियों ने लूट लिया है, उनका बंदोबस्त कर दिया गया है, अब उन्हें कोई तकलीफ नहीं। एलिस ने लंबी सांस लेकर आंखें खोल दी और कहा, क्या वे सब गए? इस पर सुकुमारी बोल उठी, घबराओ मत, हम लोगों के रहते तुम्हारा कोई अनिष्ट नहीं हो सकता। क्या सिपाही रियासतों को लूट रहे हैं? विल्फ्रेड पूछ बैठा। हाँ, पर अब कोई डर नहीं है, वे लूटते हुए इधर से निकल गए। अब हमको कुछ डर नहीं है। आपने क्या सोचा? अब ये सब अपने भाइयों को लूटते हैं तो शीघ्र ही अपने अत्याचार का फल पाएंगे। किशोर सिंह ने गंभीर होकर कहा, ठीक है, मैं आज आप लोगों के संग भोजन करूंगी। एलिस ने कहा। किशोर सिंह और सुकुमारी एक दूसरे का मुख देखने लगे। फिर किशोर सिंह ने कहा, बहुत अच्छा। साफ दालान में दो कंबल अलग-अलग दूरी पर बिछा दिए गए हैं। एक पर किशोर सिंह बैठे थे और दूसरे पर विल्फ्रेड और एलिस। पर एलिस की दृष्टि बार-बार सुकुमारी को खोज रही थी और वह बार-बार यही सोच रही थी कि किशोर सिंह के साथ सुकुमारी अभी नहीं बैठी। थोड़ी देर में भोजन आया, पर खानसामा नहीं, स्वयं सुकुमारी एक थाल लिए है और तीन चार औरतों के हाथों में भी खाद्य और पेय वस्तुएं हैं। किशोर सिंह के इशारा करने पर सुकुमारी ने वह थाल एलिस के सामने रखा और इसी तरह विल्फ्रेड और किशोर सिंह को परोस दिया गया, पर किसी ने भोजन आरंभ नहीं किया। एलिस ने सुकुमारी से कहा, आप क्या यहाँ भी न बैठेंगी? क्या यहाँ भी कुर्सी है?
इस पर सुकुमारी बोल उठी, परोसेगा कौन? खानसामा। क्यों, क्या मैं नहीं हूँ? जिद न कीजिए, यह हमारे भोजन कर लेने पर भोजन करती हैं, किशोर सिंह ने उत्तर दिया। एलिस ने आश्चर्य और उदासी भरी एक दृष्टि सुकुमारी पर डाली। एलिस को भोजन कैसा लगा सो नहीं कहा जा सकता। भारत में शांति स्थापित हो गई है। अब विल्फ्रेड और एलिस अपनी नील की कोठी पर वापस जाने वाले हैं। चंदनपुर में उन्हें बहुत दिन रहना पड़ा। नील कोठी वहाँ से दूर है। दो घोड़े सजाए खड़े हैं और किशोर सिंह के आठ सशस्त्र सिपाही उनको पहुँचाने के लिए उपस्थित हैं। विल्फ्रेड साहब किशोर सिंह से बातचीत करके छुट्टी पा चुके हैं। केवल एलिस अभी तक भीतर से नहीं आई, उन्हीं के आने की देर है। विल्फ्रेड और किशोर सिंह पाई बाग में टहल रहे थे। इतने में आठ स्त्रियों का झुंड मकान से बाहर निकला। हैं, यह क्या? एलिस ने अपना गाउन नहीं पहना। उसके बदले फिरोजी रंग के रेशमी कपड़े का कामदानी लहंगा और मखमल की कंचुकी, जिसके सितारे रेशमी ओढ़नी के ऊपर से चमक रहे हैं। हैं, यह क्या? स्वाभाविक अरुण अधरों में पान की लाली भी है, आंखों में काजल की रेखा भी है, चोटी फूलों से गूंथी जा चुकी है और मस्तक में मस्तक में सुंदर सा बाल अरुण का बिंदु भी तो है। देखते ही किशोर सिंह खिलखिलाकर हंस पड़े और विल्फ्रेड तो भौंचक्के से रह गए। किशोर सिंह ने एलिस से कहा, आपके लिए भी घोड़ा तैयार है। पर सुकुमारी ने कहा, नहीं, इनके लिए पालकी मंगा दो।